हाई गाईज आपका स्वालियत है मैं आपको पाट सत्याम बढ़ाऊंगी संस्कृत का तो ये बख मतलब चतुर बख और शुकला के बारे में हैं शुगाला मतलब अब हम इसको पढ़ने स्टार्ट करने के बारे हैं एक सिमम वने शुकला वकल शुगला वकल ये बोल रहा है फर्स लाइन में पढ़ रही हूं तो वह बोल रहा है एक वन में चलाक श्यार और बक रहती थी वक्त आप समझते होंगे चनिवसंत स्म रहते से मतलब इसका मनत हैं त्यो मित्रता अस्ति वो दोनों मित्र थे एक आद प्राप्त श्यार बक अवता एक बार सुभे श्यार बक से बोलता है मित्र श्रम त्वम माया सह भोजन करूं वो बोलता है दोस्त शाम को क्या तुम मेरे साथ भोजन करोगे श्रगल निमरतन बक पसंथ अवता है मतलब वो जो चराप सियार था उसके निमरतन से बग बहुत खुश हुई आग्जी में दिलने सा भोज्य श्रगला निवासे अक्ष्य थे अगले दिन अगले दिन भोजन श्रगला ने भोजन कर रहे थे दो कुटी लावव श्रग्ल कुटी लाव कर दिन आतzh載 मैं आपको बता देती है कुटी लाफ तो मैं बता रही हूं आपको कुटी लाफ स्वाफ श्रगल इस्थार बाके श्रीद्रोध अक्षत उसने एक प्लेट में खाना निकाला और उसने बोला बकह अव्त चमित्र असी पात्रें अवं अधुना सहेव खादाव जो बोलते हैं कि मैं अकेली खा रहा हूं मित्रोध तुम मेरे साथ क्यों नहीं खा रहे हो तो भोजन काले बकह से चू स्थालिती वो वो त्यूकले भोजन जो था वो थाली में था वोजन बहर समार्थ ना अवगत अंत बक्त केवल शीरोदनम अप्षट शीगला तू स्वं शीरोदनम अक्षट मतलब अंत हुआ और बक्त केवल उससे देखती ही गई मतलब एक तक देखना होता है एक तक देखती ही गई शीगले तू स्वर सर्व शीगलों अब शक्यक्त ते फिर इसमें बताया गिया है अगले दिन वह जो बात तक थी उसने बुलाया और उसने बोला कि कल तुम मेरी मेरी घर पे आ जाना फिर जो अगले दुनवा तब जब श्यार बक्त के घर गया तो उसने देखा कि बग तो उससे भी जादा चुतुर निकली क्योंकि बक्त ने तो एक घड़े में जो की नीचे से तो ऐसे मोटा सा था मैं आपको डाइग्राम बना के क्यों बस दो मिंट आप मुझे टाइम दे दीजे टो मिंट का अंदी बस दो मिंट आप मैं आपको दिखा दूंगी दो आपको अद पील जैंगी आप्र अफाली जाद आप जानाए याज दिखने रहा है टो मैं गोम दो में आपको नहीं आपको जाए कि में दो खालागर मिंट पने आपके दमस कहा हैो इस ताइप से था अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आये हैं तो मैं आपको दिखा दूँ अज देख सकते हैं यहां पर इगाले में है और फिर खाने के बुलाता है परंदू शुगल नहीं खापाता है तो फिर अब इससे हमें सिक्षा भी मिलती है तो फल भवती दुख दम मतब जैसा मतब आप जिसके साथ दुख करोगे आपको उसका फल दुख में ही मिलेगा ना कि सुख में मिलेगा सुख चहने वालों के द्वारा तो अब हम अभ्यास की ओर बढ़ते हैं वन में कुछ भी नहीं है अब हम आपको सेकेंड आपका मैं यह पढ़ लीजेगा और इसे आप खुद भर की सकते हैं अगर आप रिक्वेस्ट देंगे तो मैं आपको चैप्टिर नंबर सेविन के वो फिल करवा दूंगी थैंक्यू एंड लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करेंगा क्योंकि हमारी मैनत बहुत ही जादा लगने वाली है अभी तो वन वीडियो है तो थैंक्यू थैंक्फु दूड़ूपे